साथियों नमस्कार, स्वागत है मित्र आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो आप लोग फटाफट जुड़ जाएं, आपकी क्लास स्टार्ट हो चुकी है जो कि उत्तर प्रदेश पुलिस असिस्टेंट ऑपरेटर और हेड ऑपरेटर के लिए क्लास चलाई जा रही है। ये हिंदी का टेस्ट नंबर पैंसठ है। इससे पहले मैंने चौंसठ तक अच्छे से कंप्लीट कर लिया है मित्र। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर क्रमवार अध्ययन कर लें, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट चल रहा है। बाकी क्लासेस भी चल रही हैं, आपको एक भी क्लास मिस नहीं करना है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास रहती है मित्र। तो आज की इस क्लास को सभी भाई बहन मिलकर शेयर कर देंगे, जिसने क्लास को लाइक नहीं किया है प्लीज़ कर देंगे मित्र। तो क्लास को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने रखते हैं, सभी भाई बहन बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, संसार में सभी तरह के लोग रहते हैं, कोई उदार तो कोई खाली स्थान दिया गया है, उसके बाद कोई धनवान तो कोई, सही विकल्प का चयन कर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यानी आपको बताना है कोई उदार तो कोई, यहाँ क्या फिल हो सकता है, कोई धनवान तो कोई, यहाँ आपको बताना है क्या फिल होगा। फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, जो भी भाई बहन बता रही है कोई उदार तो कोई अनुदार होगा। क्या कोई उदार तो कोई अनुदार, तो कोई धनवान तो कोई निर्धन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जो भी भाई बहन बता रहे हैं, यहाँ संकीर्ण नहीं मित्र, यहाँ अनुदार होना चाहिए था। तो right answer option number B, जो भी भाई बहन बता रहे हैं अनुदार और निर्धन बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे, यहाँ अनुदार होना चाहिए था मित्र। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, रघुपति राघव राजा राम में कौन सा अलंकार है। रघुपति राघव राजा राम में कौन सा अलंकार है, फटाफट बता देंगे। क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, जो भी भाई बहन बता रही है अनुप्रास अलंकार बिल्कुल सही बता रहे हैं। रावण की आवृत्ति हुई है इसमें, इसलिए अनुप्रास अलंकार होगा। ऑप्शन नंबर बी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है, ब्राह्मी से किस लिपि की उत्पत्ति हुई है। ब्राह्मी लिपि से किस लिपि की उत्पत्ति हुई है, फटाफट बता दो। क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही, ब्राह्मी से किस लिपि की उत्पत्ति हुई है, देवनागरी लिपि की। ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने है, अल्पाहारी शब्द के लिए उचित वाक्यांश छाटिए। अल्पाहारी शब्द के लिए उचित वाक्यांश को छाटना है, फटाफट बता देंगे फोर का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्र। तो बिल्कुल सही, अल्पाहारी उन्हें कहते हैं जो कम खाता हो। तो ऑप्शन नंबर सी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, जयद्रथ वध किस लेखक या लेखिका की कृति है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके सामने, जयद्रथ वध किस लेखक या लेखिका की कृति है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने, सभी भाई बहन बता देंगे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो बिल्कुल सही, जो भी भाई बहन बता रहे हैं मैथिली शरण गुप्त बिल्कुल सही बता रहे हैं। साकेत भी इनकी रचना है, याद रखना। साकेत जो ये महाकाव्य है किनका है? मैथिली शरण गुप्त जी का है। और जयद्रथ वध जो है ये भी मैथिली शरण गुप्त जी का है। ऑप्शन नंबर डी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर बताना है। ढोल के अंदर पोल कहावत का अर्थ निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा है? ढोल के अंदर पोल इस कहावत का सही अर्थ आपसे पूछ रहा है। फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही, इसका जो राइट आंसर क्या होगा? बाहरी दिखावे के पीछे छिपा खोखलापन। तो इसमें से कौन सा हो जाएगा मित्र? दिखावा कुछ और गुण कुछ नहीं। ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवन, आदमियों को भेड़ बकरी की तरह हाँकने का जमाना अब नहीं रहा, कोष्टक में दिए गए शब्दों का वचन बदलिए। यानी भेड़ और बकरी का वचन बदलना है आपको। फटाफट बता देंगे सेवन का राइट आंसर क्या हो जाएगा मित्रों। सभी भाई बहन बताएंगे सेवन का राइट आंसर क्या होगा। तो भेड़ का एक वचन भेड़ होता है, भेड़ का बहुवचन भी भेड़ होता है, लेकिन बकरी का बहुवचन जो है ये बकरियों होगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही होंगे। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। उसकी बात का कोई उत्तर उत्तर कोई ना दे सका, उसकी बात का उत्तर कोई ना दे सका, सब उसके बाद खाली स्थान दिया गया हो गए। सही विकल्प का चयन कर रिक्त स्थान भरें। फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन राइट आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही, उसकी बात का कोई उत्तर कोई ना दे सका, सब निरुत्तर रह हो गए या रह गए। ऑप्शन नंबर बी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। लोग आजीवन टट्टुओं की तरह जुटे रहते हैं, टट्टुओं शब्द का बहुवचन बताइए। फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही है, जो भी भाई बहन बता रहे हैं टट्टुओं का बहुवचन टट्टुओं बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। टट्टू का बहुवचन टट्टुओं होगा। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है। निम्न विकल्पों में से सही विकल्प छाटिए। कौन सा विकल्प बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो बिल्कुल सही है, कौन सा सही है मित्र, फटाफट बताओ। तो टेन का जो भी भाई बहन बता रहे हैं, जीवन क्षणभंगुर है, व्यर्थ नष्ट ना करें, बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है। यहाँ जीवन अशुद्ध है, यहाँ क्षणभंगुर अशुद्ध है मित्र, यहाँ भी क्षणभंगुर अशुद्ध है। जो शुद्ध रूप से लिखा गया है वो ऑप्शन नंबर ये है, जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने है, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। सन उन्नीस सन दो हजार नौ में कथाकार संजीव को उनकी किस रचना के लिए इंदु शर्मा अंतर्राष्ट्रीय कथा सम्मान लंदन में दिया गया? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। सन 2009 में कथाकार संजीव को उनकी किस रचना के लिए इंदु शर्मा अंतर्राष्ट्रीय कथा सम्मान लंदन में दिया गया? फटाफट बता देंगे इलेवन का राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, जो भी भाई बहन बता रहे हैं जंगल जहाँ शुरू होता है, बिल्कुल सही बता रहे हैं। इन्हीं रचना के लिए संजीव कुमार को इंदु शर्मा अंतर्राष्ट्रीय कथा सम्मान दिया गया था मित्र। ऑप्शन नंबर ये वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बारह है आपके सामने, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। सत्रहवें रमाकांत स्मृति कहानी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? सत्रहवें रमाकांत स्मृति कहानी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही कौन सा हो जाएगा, कौन से लेखक या कवि हैं? तो इंदिरा डांगी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। इनकी किस रचना? शुक्रिया इमरान साहब, शुक्रिया इमरान साहब की रचना के लिए इन्हें रमाकांत स्मृति पुरस्कार से नवाजा गया था मित्र। तो ऑप्शन नंबर ये इंदिरा डांगी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही बता रहे हैं मित्र। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। खटाई में पड़ना मुहावरे का आशय है। खटाई में पड़ना मुहावरे का आशय क्या हो जाएगा? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल सही तेरे का जो भी भाई बहन बता रहे हैं झमेले में पड़ना यानी निर्णय ना होना, तो बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर डी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपके सामने मित्र फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। आटे दाल का भाव मालूम होना मुहावरे का उचित अर्थ पहचानिए। आटे दाल का भाव मालूम होना मुहावरे का उचित अर्थ आपसे पूछ रहा है, फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर क्या होगा।
तो बिल्कुल सही है, जो भी भाई बहन बता रहे हैं कष्ट का अनुभव होना बिल्कुल सही बता रहे हैं। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। दिए गए विकल्पों में से ऋजु का, दिए गए विकल्पों में से ऋजु का विपरीतार्थी शब्द कौन सा है, यानी ऋजु का विलोम कौन सा है? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल सही, ऋजु का विलोम जो है ये वक्र होता है। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही होंगे। नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर सोलह, अलंकारों के मुख्य भेद कितने हैं? अलंकारों के मुख्य भेद कितने हैं? फटाफट बता दो मित्र इसका राइट आंसर क्या होगा। मित्र जिसने क्लास को लाइक नहीं किया, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है तो प्लीज मित्र क्लास को लाइक कर दें। जिस भाई बहन ने क्लास को शेयर नहीं किया है प्लीज कर देंगे मित्र। तो अलंकारों के मुख्य कितने भेद हैं? तो दो भेद होते हैं मुख्यतः अलंकार के, शब्द अलंकार और अर्थालंकार। ऑप्शन नंबर सी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर सत्रह है, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। दिए गए विकल्पों में से सही वाक्य चुनिए, कौन सा वाक्य बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, पहला क्या है, स्वभाव के प्रतिकूल, यहाँ तो प्रतिकूल दे दिया गया है, साफ साफ गलत है। नेक्स्ट है आपके सामने स्वभाव के अनुकूल तुम्हें यह कार्य करना चाहिए, बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है। स्वभाव, यहाँ स्वभाव गलत लिखा गया है, स्वभाव रूप ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर बी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र, स्वभाव के अनुकूल तुम्हें यह कार्य करना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने उन्नत शब्द का विलोम पहचानिए, उन्नत शब्द का विलोम पहचानिए। क्वेश्चन नंबर अठारह आपके सामने, सभी भाई बहन बता देंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही, उन्नत का विलोम जो है यह अवनत होता है। ऑप्शन नंबर डी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है आपके सामने, दिए गए विकल्पों में से शुद्ध वाक्य छाटिए, कौन सा वाक्य बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है? फटाफट बता देंगे उन्नीस का राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, फर्स्ट देखते हैं, भारत में अनेक दर्शनीय स्थल हैं, बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है। नेक्स्ट है, भारत में दर्शनीय स्थल अनेक देखने योग्य, यहाँ गलत लिखा गया है। अनेक देखने योग्य दर्शनीय स्थल भारत में है, ये भी अशुद्ध है। भारत में अनेक दर्शनीय स्थल देखने योग्य है, ये भी अशुद्ध है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो भी भाई बहन बता रहे हैं, भारत में अनेक दर्शनीय स्थल हैं, बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है। ऑप्शन नंबर ये वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, कदाचित शाम तक वह वापस आ जाए, इस वाक्य में प्रयुक्त काल को पहचानिए। ये जो वाक्य दिया गया है आपके सामने है, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। कदाचित शाम तक वह वापस आ जाए, इस वाक्य में कौन सा काल है? आपको पता है मित्र, ट्वेंटी का जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही मित्र, बिल्कुल सही। कदाचित जिस समय आ जाता है उसमें भविष्य काल होता है, तो इसमें क्या संभावना की जा रही है, इसलिए संभाव्य भविष्य होगा। ऑप्शन नंबर डी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है आपके सामने, फटाफट बता देंगे बिल्ली का पुल्लिंग क्या होगा, बिल्ली शब्द का पुल्लिंग क्या होगा, फटाफट बता देंगे ट्वेंटी वन का राइट आंसर। तो बिल्ली का पुल्लिंग जो है मित्र ये विलाव होता है। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। दिए गए शब्द किस, नीचे दिए गए शब्द किस गुणवाचक विशेषण के प्रकार हैं? फटाफट बता देंगे इसमें कौन सा गुणवाचक विशेषण का प्रकार है। फटाफट बताओ मित्र क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का राइट आंसर। तो बिल्कुल सही गुणबोधक ऑप्शन नंबर डी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। दिए गए विकल्पों में से विभिन्न शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है? यानी जंगल का या वन का या अरण्य का समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा? फटाफट बता दो मित्र क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर क्या हुआ? तो बिल्कुल सही, विपिन का समानार्थी जो है ये कानन भी होता है, वन भी होता है मित्र, अरण्य भी होता है, जंगल भी होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, विदित ने फिर उसके बाद डॉट डॉट दिया गया है, मित्रों से कहा कि, उसके बाद फिर खाली स्थान दिया है, उदित की गेंद चाहिए। सही विकल्प का चयन कर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फटाफट बता दो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही, विदित ने अपने मित्रों से कहा कि उसको उदित की गेंद चाहिए, तो कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर डी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। यह जीवन क्या है निर्झर, इस वाक्य में प्रयुक्त अलंकार पहचानिए। यह जीवन क्या है निर्झर, इस वाक्य में प्रयुक्त काल अलंकार पहचानिए। फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन बिल्कुल राइट आंसर क्या होगा। तो बिल्कुल सही है, जो भी भाई बहन बता रही है रूपक बिल्कुल सही बता रहे हैं। यहाँ जीवन को निर्झर के समान ना कहकर जीवन को निर्झर ही कहा गया है, इसलिए रूपक अलंकार होगा। क्योंकि आपको पता है मित्र, जब उप, उपमेय पर उपमान का निषेध रहित आरोप होता है तो वहां रूपक अलंकार होता है। तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर डी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे।
फिर से आ गया ये। चलिए नेक्स्ट आपके सामने है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। छब्बीस से तेज गर्मी से चलने के कारण वह खाली स्थान दिया गया है, हो गया। सही विकल्प का चयन कर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो बिल्कुल सही, तेज गर्मी में चलने के कारण वह अचेतन हो गया। ऑप्शन नंबर डी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। अर्थ के अनुसार उसके बाद खाली स्थान दिया गया है के कुल, उसके बाद फिर खाली स्थान दिया गया है, भेद हैं। सही विकल्प का चयन कर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, तो बिल्कुल सही है। फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, संबंध बोधक अव्यय के आठ भेद हैं। अर्थ के अनुसार संबंध बोधक अव्यय के कुल आठ भेद हैं, बिल्कुल सही कहा गया है। ऑप्शन नंबर ये में ही बिल्कुल सही है मित्र। ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या होगा। चोरी करके तुमने ऐसा कार्य किया है कि तुम्हें खाली स्थान दिया गया है, चाहिए सही मुहावरे का छांटकर वाक्य पूर्ण कीजिए। इस वाक्य में कौन सा मुहावरा फिल हो सकता है, फटाफट बता दो मित्र। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, तो बिल्कुल सही है, चोरी करके तुमने ऐसा कार्य किया है कि तुम्हें चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। कई दर्शकगण किस विशेषण का उदाहरण है? किस विशेषण का उदाहरण है? कई दर्शकगण जो है ये किस विशेषण का उदाहरण है, फटाफट बता दो। उनतीस का, तो बिल्कुल सही, कई बता रहा है ना, कई यहाँ बिल्कुल सही मित्र, कई रहना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर अनिश्चित संख्यावाचक, ऑप्शन नंबर बी जो भी भाई बहन बता रहे हैं, कई दर्शकगण जो है ये अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। कई दर्शकगण जो है ये अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है तीस। रतिपति शब्द का समानार्थी शब्द पहचानिए। रतिपति का समानार्थी शब्द क्या होगा, फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो बिल्कुल सही, रथपथ का अर्थ क्या होता है, कामदेव होता है। तो कामदेव का समानार्थी शब्द जो है यह पंचसर है। ऑप्शन नंबर सी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इकतीस है, हिंदी भारत की, फिर उसके बाद खाली स्थान किया है, सही विकल्प का चयन कर रिक्त स्थान को पूर्ण करें। तो बिल्कुल सही जो भी भाई बहन बता रहे हैं, हिंदी भाषा की राज्य भाषा है, हिंदी भारत की राज्य भाषा है। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपके सामने उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक किस अलंकार के भेद हैं।
उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक किस अलंकार के भेद हैं? तो उपमा अलंकार के भेद हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। रससिज शब्द का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? रससिज शब्द का पर्यायवाची शब्द निम्न में से कौन सा है? तो बिल्कुल सही नलिन या कमल। ऑप्शन नंबर बी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर चौंतीस, फटाफट बताओ इसका राइट आंसर। निम्न निम्न विकल्पों में से सही विकल्प छाटिए। कौन सा वाक्य बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है? चौंतीस का बता देंगे राइट आंसर। तो बिल्कुल सही कौन सा हो जाएगा मित्र? बिन बिना कड़ी परिश्रम किए तुम सफल नहीं हो सकते। बिना कड़ी नहीं, यहाँ गलत लिखा गया है। तुम सफल नहीं हो सकते, ये भी गलत है। कठिन परिश्रम के बिना तुम सफल नहीं हो सकते। ऑप्शन नंबर सी मित्र बिल्कुल शुद्ध रूप से लिखा गया है। पैंतीस आपके सामने याचना शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? याचना शब्द का बहुवचन क्या होगा? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन राइट आंसर। तो बिल्कुल सही है, याचना का बहुवचन और एक वचन जो है ये याचना ही होता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा मित्र। छत्तीस आपके सामने पंजाबी की लिपि है। पंजाबी की लिपि कैसी है? तो बिल्कुल सही छत्तीस का जो भी भाई बहन बता रहे हैं गुरुमुखी लिपि में लिखी जाती है पंजाबी भाषा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने खशखुरा या गुरखाली भाषा है। खशखुरा या गुरखाली भाषा कहाँ की है? तो गढ़वाल की भाषा है। ऑप्शन नंबर बी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर अड़तीस, फटाफट बता देंगे। उकार बहुला बोली मानी जाती है। उकार बहुला बोली कहाँ की मानी जाती है? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही है पश्चिमी उत्तर प्रदेश की मानी जाती है। तो इसमें से कौन सा होगा? बुंदेली बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन नंबर ये जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही हो जाएगा मित्र। ध्रुवपद गायन का संबंध किस भाषा से है? ध्रुवपद गायन का संबंध किस भाषा से है? क्वेश्चन नंबर उनतालीस आपके सामने। तो बिल्कुल सही ध्रुवपद गायन का संबंध जो है ये ब्रज भाषा से है। ऑप्शन नंबर ये वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही है। खड़ी बोली व ब्रज भाषा किस उपभाषा से अंतर्गत आती है? खड़ी बोली व ब्रज भाषा किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? फटाफट बता दो चालीस का राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही खड़ी बोली ब्रज भाषा ये सब किसके अंतर्गत आती हैं? पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती हैं। ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही होंगे। नेक्स्ट आपके सामने निम्नलिखित बोलियों में से पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है।
पूर्वी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है? फटाफट बता देंगे। पूर्वी हिंदी के अंतर्गत अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी आती हैं, लेकिन भोजपुरी जो है ये बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती है। तो कौन सा हो जाएगा मित्र? ऑप्शन नंबर सी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपके सामने निम्नलिखित में से एक पश्चिमी हिंदी वर्ग की बोली नहीं है। पश्चिमी हिंदी वर्ग की बोली नहीं है, फटाफट बता दो इसका राइट आंसर। तो बिल्कुल सही अभी आपने बताया छत्तीसगढ़ी जो ये पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है, ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती। खड़ी बोली को मित्र कौरवी भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, खड़ी बोली को कौरवी भी कहा जाता है। छत्तीसगढ़ी जो है ये पूर्वी की हिंदी के अंतर्गत आएगी। नेक्स्ट आपके सामने पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती? तो अभी आपने बताया है मित्र छत्तीसगढ़ी नहीं आती, छत्तीसगढ़ी पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने पश्चिमी हिंदी की कितनी बोलियां हैं? पश्चिमी हिंदी की कितनी बोलियां हैं फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही है, जो भी भाई बहन बता रहे हैं पांच बिल्कुल सही बता रहे हैं। ब्रजभाषा, खड़ी बोली, बुंदेली और बांगरू बिल्कुल सही। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। बिहारी, बिहार की राजधानी, बिहार की राजधानी पटना किस बिहारी बोली क्षेत्र में स्थित है? यानी आपको बताना है पटना में कौन सी बोली बोली जाती है। फटाफट बता दो पैंतालीस का राइट आंसर। तो बिल्कुल सही जो भी भाई बहन बता रहे हैं, भोजपुरी मत कहिए, मगही बोली जाती है, मगही के अंतर्गत आता है पटना। ऑप्शन नंबर सी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। फटाफट बता देंगे राइट आंसर क्या होगा। उ ध्वनि का उच्चारण स्थान है। उ ध्वनि का उच्चारण स्थान जो है मित्र, उ जो है ये ओष्ठ के अंतर्गत आती है, लेकिन इसमें ऑप्शन नहीं दिया गया है। नेक्स्ट आपके सामने इसका राइट आंसर बताना है। का वर्ग का उच्चारण स्थान है। का वर्ग का उच्चारण स्थान कौन सा है? फटाफट बता देंगे क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का राइट आंसर। तो बिल्कुल सही का का जो है ये कंठ है। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही होगा मित्र। नेक्स्ट आपके सामने निम्नलिखित में अस्पष्ट व्यंजन कौन सा है? तो बिल्कुल सही छा जो है ये अस्पर्श व्यंजन है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आपके सामने इनमें से कौन सी ध्वनि अंतस्थ नहीं है? इनमें से कौन सी ध्वनि अंतस्थ व्यंजन नहीं है? फटाफट बता देंगे सभी भाई बहन। तो बिल्कुल सही या रा लावा जो है ये अंतस्थ व्यंजन होते हैं, लेकिन बा जो है ये अंतस्थ नहीं है। ऑप्शन नंबर बी वाले सभी भाई बहन बिल्कुल सही होंगे। नेक्स्ट आपके सामने ऊष्म वर्ण कौन सा है? निम्न में ऊष्म वर्ण कौन सा है? फटाफट बता दो सभी भाई बहन पचास का राइट आंसर।
तो बिल्कुल सही श श श ह जो है ये ऊष्म रहते हैं। ऑप्शन नंबर डी जो भी भाई बहन बता रहे हैं बिल्कुल सही होगा मित्र। मित्र अगर आप लोग इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाएं, वहां आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। बात करें क्लास की तो सुबह दस बजे आपकी रीजनिंग की क्लास होती है, दोपहर साढ़े बारह बजे आपकी मैथ की क्लास होती है, शाम सात बजे आपकी हिंदी की क्लास होती है, शाम साढ़े सात बजे आपकी जीके और साइंस की क्लास होती है, क्योंकि आपको पता है आपकी असिस्टेंट ऑपरेटर और हेड ऑपरेटर में साइंस के भी क्वेश्चन आएंगे, इसलिए जीके और साइंस को एक ही क्लास में इंक्लूड रहता है, जो कि शाम साढ़े सात बजे होती है। सभी क्लास की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों पर मिल जाएगी। तो आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना मित्र। जिस भाई बहन ने क्लास को लाइक नहीं किया प्लीज कर देंगे। जो भी भाई बहन हमारे साथ नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मित्र आज की इस क्लास में बस इतना ही। सभी को बाय बाय, सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।